हेलो बच्चों, welcome back and we are going to start reproduction in organism last lecture. Okay, इसके पहले के क्लासेस जिन बच्चों ने नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन में जाएँगे, उन्हें लिंक मिल जाएगी, आप देख लीजिए। And today we are going to start NCERT page number 11, sexuality in animals. Plant के केस में हमने पढ़ रखा था bisexual plants, monoecious plant, dioecious plant. Okay, इसके एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट हमने आपको अलग-अलग तरीके से लिखवा भी दिया था। और आज हम देखने जा रहे हैं सेक्सुअलिटी इन एनिमल्स। एनिमल की क्या कंडीशन है बच्चों, बड़ा ही सिंपल है। किसी भी एनिमल्स को आप देखो, हमें देखना यह है कि मेल सेक्स और फीमेल सेक्स क्या एक ही एनिमल में है, क्या कोई स्पीसीज है ऐसी जिसमें मेल सेक्स फीमेल सेक्स एक ही इंडिविजुअल में हो, है ना। That is known as bisexual animal. ऐसे एनिमल्स कम हैं, लोअर एनिमल्स में देखने को मिलते हैं। ओके, और यूनिसेक्सुअल एनिमल्स जैसे कि हम लोग हो गए। ओके, हम लोगों में क्या है, मेल अलग फीमेल अलग, अलग इंडिविजुअल में मेल और अलग इंडिविजुअल में फीमेल, तो वी आर यूनिसेक्सुअल। तो सिमिलर यहाँ पे अपन लिखेंगे यूनिसेक्सुअल और दूसरा बात यहाँ पे अपन लिख देंगे बाइसेक्सुअल। ओके बच्चों, बाइसेक्सुअल की पहले बात करेंगे क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है और हमारी पूरी फोकस रहती है सीधा इधर उधर नहीं, निगाहें नीट पर, जो डायरेक्ट आएगी क्वेश्चंस। बाइसेक्सुअल एनिमल कैसे डिफाइन करेंगे बच्चों? बाय मतलब ही होता है दो और सेक्सुअल बोले तो सेक्स, यानी एक ही इंडिविजुअल में दोनों सेक्स मौजूद होंगे। अपन यहाँ लिखेंगे presence of, presence of both male and female sex in a single individual, in a single individual of a species. कोई भी ऐसी स्पेसीज है, कोई भी ऐसी प्रजाति है जिसके एक ही इंडिविजुअल में मेल भी है और फीमेल भी है, they are called bisexual animals. Okay, अब इसके एग्जाम्पल्स की अपन बात करते हैं। पेज नंबर 11, पेज नंबर 11, आप लोग अगर बुक रखे हैं तो तुरंत पेज नंबर 11 पलटिए बुक में और आप चले जाइए तीसरे पैराग्राफ में। बाइसेक्सुअल एनिमल्स के कुछ एग्जाम्पल हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें सबसे पहला एग्जाम्पल मैं यहीं से स्टार्ट करता हूं जो आपके किताब में दे रखा है। फर्स्ट एग्जाम्पल दे रखा है इन्होंने अर्थवॉर्म। मैं यहाँ लिख देता हूं अर्थवॉर्म।
ठीक है, ये बाइसेक्सुअल एनिमल है। मे बी एग्जाम में क्वेश्चन दे दे which of the following animals, which of the following animal among the given list are bisexual, which is unisexual, तो आपको आसान हो जाएगी। एक अर्थवॉर्म आ गया। दूसरा एनिमल्स देखिए, सभी को बुक पलट लेना है, पेज नंबर 11 बुक पलट लेना है। सेकेंड एग्जाम्पल देखिए, स्पॉन्ज। स्पॉन्ज सुने हैं, phylum Porifera, Porifera phylum, Porifera phylum, sponge. Leech, leech, okay. और एक और एग्जाम्पल है टेपवर्म, टेपवर्म। इतना आपको याद रखना है। organism तो बहुत मिल सकते हैं, लेकिन ये आपको याद रखना है कि ये सारे एनिमल्स जो हैं बाइसेक्सुअल हैं, जैसे अर्थवॉर्म, स्पॉन्ज, लीच और टेपवर्म। ओके बच्चों, अब सवाल है कि ये जो अर्थवॉर्म है ये किस फाइलम का organism है? अर्थवॉर्म बच्चों हमें कहाँ मिलेगा बताओ, कौन से फाइलम में मिलेगा? ये हमें मिलेगा एनालिड्स में। ओके, लीच कहाँ पर मिलेगा? लीच भी मिलेगा एनालिड्स में, लीच भी एनालिडा फाइलम में मिलेगा। टेपवर्म कहाँ मिलेगा? टेपवर्म प्लेटीहेलिमेंथिस में। टेपवर्म हमें मिलेगा प्लेटीहेलिमेंथिस, प्लेटीहेलमिन्थिस फाइलम में मिल जाएगा आपको टेपवर्म। ठीक है, अब यहाँ चूंकि लीच की जिक्र है तो मैं लीच पर भी थोड़ा सा दो लाइन आपको बताऊंगा जो कि बहुत काम की है। फिलहाल हम आ जाते हैं यूनिसेक्सुअल। यूनिसेक्सुअल किसको बोलेंगे? Presence of male and female sex in different individual of a species. इसको हम क्या बोलेंगे? यूनिसेक्सुअल। इसके एग्जाम्पल तो बहुत हैं, ह्यूमन ले लो। और एक बच्चों आपको एग्जाम में पूछ सकता है, आपके सिलेबस में कॉकरोच है तो याद रख लो, यहाँ भी कॉकरोच पढ़ाने में भी वैसे बताऊंगा कि कॉकरोच यूनिसेक्सुअल है, है ना, उसमें मेल अलग है और फीमेल अलग है, एक इंडिविजुअल में एक ही सेक्स है। ओके, उतारो, लिख लिया आपने। Now I am going to erase, अब मैं इसे हटाने जा रहा हूँ, लिख लीजिए।
हाँ तो बच्चों अभी हमने देख लिया था बाइसेक्सुअल एनिमल्स के एग्जाम्पल, अर्थवॉर्म, टेपवॉर्म, स्पॉन्जेस और लीच। लीच में एक बड़ी अच्छी बात है, याद रखिएगा एक स्टेटमेंट वेरी इंपॉर्टेंट। जब आप एनिमल किंगडम पढ़ेंगे वहां पर यह बात दी हुई है, इसको याद रखना। ऑल लीचेज, जितनी लीचेज होती है सभी मोनोइसियस ही होती है, बस इसमें एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन है, एक लीच है बच्चों जो पानी में रहती है, ओके, यानी वो एक्वेटिक होती है, एक्वेटिक लीच। और उसका नाम पता है क्या है बताओ? उसका नाम है नेरिस। उस लीच का नाम है नेरिस। ये जो नेरिस है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बच्चों एक्वेटिक लीच है, पानी में रहती है, और ये मोनोइसियस नहीं होके कैसी होती है, ये डायोइसियस होती है, या यूं कह दो एनिमल के लिए मोनोइसियस डायोइसियस वर्ड तो यूज करना सही है नहीं, यूज कर सकते हैं, बट यूं कह दो कि नेरिस जो है वो कैसा है, यूनिसेक्सुअल है। इसमें मेल अलग और फीमेल अलग होंगे। ये बातें समझ में आ गई ना, ठीक है। चलो इसको लिख लो और इसके बाद अब हम एक छोटा सा प्रैक्टिस करेंगे। मैं कुछ organism के नाम दूंगा और राइट और लेफ्ट, लेफ्ट साइड में मैं नाम दूंगा और राइट साइड में लिखना है प्लांट है तो मोनोइसियस, डायोइसियस या बाइसेक्सुअल, यूनिसेक्सुअल, ठीक है। लिखो इसको, उतार ले सभी लोग, आराम से स्टॉप करिए और लिख लीजिए। Welcome back. ये देखो आपको सेक्सुअलिटी लिखना है हर एनिमल्स में और प्लांट में। 16 एग्जाम्पल मैंने आपको दे रखा है, इससे बाहर आपको आने के चांसेस ना के बराबर हैं। अगर एनिमल्स है तो यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल लिखिए, आप मोनोइसियस, डायोइसियस भी लिख सकते हैं। ओके, ध्यान देंगे, हमने कहा कि अगर एनिमल्स है, देखो एनिमल है, सेक्सुअलिटी लिखना है तो आपको लिखना है यूनिसेक्सुअल या बाइसेक्सुअल, ओके। लेकिन आप मोनोइसियस, डायोइसियस भी यूज कर सकते हैं, एनसीईआरटी ने दो जगहों पे यूज किया है, लेकिन बच्चों, लेकिन ज़्यादा करेक्ट है यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल लिखना एनिमल के केस में और प्लांट के केस में मोनोइसियस, डायोइसियस लिखना। चलिए इसको लिखिए आप लोग, खुद से पहले सोच लीजिए, फिर मैं अभी सॉल्व करवाता हूं तो मिला लेना। फटाफट खुद से सोचो, एक मिनट का समय दे रहा हूं, खुद से करो।
सॉल्व किया आपने? चलो अब मैं सॉल्व कर देता हूं। अर्थवॉर्म एनिमल है ना, बाइसेक्सुअल, मोनोइसियस भी बोल सकते हैं, बाइसेक्सुअल बोलें। नेरिस एक ऐसा लीच है जो यूनिसेक्सुअल है या डायोइसियस है, ठीक है, तो लिखेंगे यूनिसेक्सुअल, मतलब एक इंडिविजुअल में एक ही सेक्स होगा, मेल अलग होगा, फीमेल अलग होगा, और इसी को डायोइसियस भी बोल सकते हैं, लेकिन ज़्यादा सही है क्या, यूनिसेक्सुअल ही कहना। क्लियर। स्पॉन्जिला, ये बेटा एक स्पॉन्ज होता है, है ना, तो दिस इज ए स्पॉन्ज, तो उसी का एक एग्जाम्पल हमने उठा के रख दिया स्पॉन्जिला। तो स्पॉन्ज कैसे होते हैं, बाइसेक्सुअल होते हैं, तो अपन लिख देंगे बाइसेक्सुअल। मोनोइसियस भी लिख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा सही है बाइसेक्सुअल लिखना। क्यूक्यूरबिट्स, क्यूक्यूरबिटेसी एक प्लांट की फैमिली है, कद्दू, करेला, ककड़ी, खीरा, watermelon, bitter gourd, pumpkin, cucumber. Okay, तो ये सारा का क्या कंडीशंस है ये आप याद रखेंगे, मैं स्टार लगा दे रहा हूँ। क्यूक्यूरबिट्स में हमने आपको पहले भी बताया है, क्या बताया है, इसमें यूनिसेक्सुअल फ्लावर होते हैं, लेकिन unisexual flower in monoecious condition, in monoecious condition मतलब यहाँ पर मेल फ्लावर भी मौजूद हैं और यहाँ पे फीमेल फ्लावर भी मौजूद है। ओके, मेल भी है और फीमेल भी है, तो कंडीशन कैसी हो जाएगी, मोनोइसियस, एक ही में दोनों है। लेकिन फ्लावर अगर पूछा जाए तो फ्लावर यूनिसेक्सुअल है, लेकिन मेल फ्लावर भी है और फीमेल फ्लावर भी है। क्यूक्यूम्बर, क्यूक्यूरबिट का ही एक एग्जाम्पल उठा के दे दिया, मोनोइसियस कंडीशन। यहाँ भी वही बात है, इतना क्या लिखोगे फिर इतना लिखना होगा, डायरेक्ट लिख देते हैं मोनोइसियस, मतलब मेल फ्लावर भी है और फीमेल फ्लावर भी है। पंपकिन में भी वही कहानी है, monoecious. Date palm, date palm खजूर और पपाया, पपीता, double star, dioecious, dioecious, this is also dioecious.
Okay, pea very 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 important, bisexual flower, bisexual flower, ठीक है, मोनोइसियस बोल सकते हो, बाइसेक्सुअल फ्लावर। फूल में ही मेल फीमेल दोनों है। लेग्यूम्स याद रखना, जितने भी दाल वाले पौधे होते हैं ना, जैसे कि पी भी हो गया, जितने भी दाल रिलेटेड पौधे हैं सबको हम लेग्यूमिनेसी फैमिली में रखते हैं। They all are togetherly known as legumes. Okay, उसमें बच्चों बाइसेक्सुअल फ्लावर होती है। कैसी फ्लावर होती है? बाइसेक्सुअल फ्लावर होती है। कॉकरोच याद रखोगे, यूनिसेक्सुअल एनिमल है, cockroach is unisexual. Chara very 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 important, NCERT page number 12, page number 12 में डायग्राम में दे रखा है कारा। कारा मोनोइसियस होती है, एक ही प्लांट में मेल फीमेल दोनों पार्ट है, और कारा एक ग्रीन एल्गी है। Very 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 important, it is a green algae. Next Marchantia, ये भी पेज नंबर 12 में एनसीईआरटी ने दे रखा है। ब्रायोफाइटा पढ़ाऊंगा, वहां पे बताऊंगा, जो पढ़ चुके हो उसे पता होगा। मर्चेंसिया, मर्चेंसिया क्या है बताओ, what is Marchantia? Bryophyta के अंतर्गत ये आता है। ये क्या है? ब्रायोफाइटा। प्लांट को हम लोग डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड करते हैं ना, एल्गी, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नो और एंजियो। तो ये ब्रायोफाइटा है, और ब्रायोफाइटा में मर्चेंसिया कैसा है? डायोइसियस, मतलब मेल अलग फीमेल अलग। Sweet potato very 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 important, page number 12, ये भी डायग्राम से लिया हुआ क्वेश्चन है। स्वीट पोटैटो में फ्लावर होती है बाइसेक्सुअल। ओके, लीच, लीच शायद हो गया, नहीं हुआ, नेरिस हुआ, लीच is monoecious. याद रखना, जब सिर्फ लीच आपसे पूछे तो मोनोइसियस बताना है या बाइसेक्सुअल, ज्यादा सही कहना क्या है, bisexual. Tape worm, tape worm भी बाइसेक्सुअल। समझ में आ गई बात है? तो ये बेटा जी आपको याद रखना है, धीरे धीरे दो बार तीन बार प्रैक्टिस करोगे याद हो जाएगा, ठीक है। एक दिन में ये सब चीज़ें नहीं होती हैं, बार बार देखोगे, बहुत ही आसान है और बहुत अच्छे से आपको याद हो जाएगा। उतार लो इसको आराम से सभी लोग, स्टॉप कर लो और उतार लो।
स्टॉप कर लीजिए, उतार लीजिए। लिख लिए हो। I am going to erase it बच्चों, मैं इसे इरेज करने जा रहा हूँ, कोई इशू नहीं है। चलिए स्टॉप करके आराम से लिख लीजिए। अब कुछ खास बातें हम लोग देखेंगे, सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स। ओके, अब देखो बच्चों, अब एक बात है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें देखने हैं। यहाँ पे सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखो, कारा को मैंने लिखा है ग्रीन एल्गी, और मैंने आपको पहले बता दिया है, पहले आपको बता दिया है कि ग्रीन एल्गी मोनोइसियस है, मतलब ये जो कारा है, जो ग्रीन एल्गी है, ये मोनोइसियस है। मोनोइसियस है मतलब इसमें मेल और फीमेल पार्ट जो है, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही में है, है ना, एक ही इंडिविजुअल में है, एक ही प्लांट में, एक ही बॉडी पे है, एक ही थैलस में है। अब थैलस क्या है? अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी। एल्गी की जो बॉडी होती है उसमें डिफरेंशिएशन थोड़ी होता है रूट स्टेम लिप्स का, तो ये जो अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी है that is called thallus. और एल्गी अपने <coughs> इसी थैलस ऑर्गेनाइजेशन के लिए फेमस है, है ना। चलो, तो इसमें एक बात एनसीईआरटी ने लिख दिया है, ऊगोनियम और एंथेरिडियम। आपको एग्जाम में क्या करेगा ना, ये वाली फोटो दे देगी और बोला जाएगा कि बताओ ये फीमेल सेक्स ऑर्गन है, ये मेल सेक्स ऑर्गन है, ये कौन सा प्लांट है। एक दो और भी आपको, अ, पेज नंबर 12 पे दिए हुए हैं। इसके अलावा कॉकरोच भी है, आ, लीवर वर्ट का भी एग्जाम्पल है, तो मर्चेंसिया का भी एग्जाम्पल है। अब सवाल है मैं सिर्फ इसी को क्यों बताया, क्योंकि सारी चीज़ें जो दी गई है ना, वो जब हम वहाँ पे जाएंगे तो पढ़ेंगे, कॉकरोच में वो चीज़ पढ़ लेंगे, प्लांट किंगडम में लीवर वर्ट पढ़ लेंगे, लेकिन ये बच्चों छूट जाता है, है ना, इसकी कोई स्पेशल कारा का एक्सप्लेनेशन एल्गी में है नहीं, तो इसको अपन हम थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। जरा ध्यान से देखिए, डायग्राम बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। ये देखो एकदम क्लियर होगा, हाँ देखो बिल्कुल क्लियर है। देखिए, देखिए कुछ भी नहीं है, ये ग्रीन एल्गी है कारा, और सीधी सी बात है चूंकि कारा बच्चों ग्रीन एल्गी है तो एल्गी है, इसमें फ्लावर तो खिलेंगे नहीं, तो इसकी मेल सेक्स ऑर्गन इधर को रही आपको, ये नीचे में देखो मेल सेक्स ऑर्गन है और ये ऊपर में जस्ट उससे अटैच फीमेल सेक्स ऑर्गन है। एक ही बॉडी पर, एक ही प्लांट बॉडी पे दोनों है। So condition is monoecious, condition is monoecious, okay. लेकिन आपको एक चीज और यहाँ पे समझना होगा कि एल्गी में हम लोग मेल सेक्स ऑर्गन के लिए एक वर्ड यूज करते हैं एंथेरिडियम, और फीमेल सेक्स ऑर्गन के लिए वर्ड यूज करते हैं ऊगोनियम। ऐसा नहीं है कि कारा के मेल सेक्स ऑर्गन को हमने एंथेरिडियम बोला है, नो, ऐसा नहीं है। ग्रीन एल्गी भी नहीं, एल्गी के लिए ही हम लोग कॉमन है फीमेल सेक्स ऑर्गन ऊगोनियम और मेल सेक्स ऑर्गन एंथेरिडियम, ठीक है। तो कारा में ये रही मेल सेक्स ऑर्गन, ये रही फीमेल सेक्स ऑर्गन, दोनों की लोकेशन समझ लो, फीमेल ऊपर है, मेल नीचे है। आपको किताब से फोटो स्कैन करके दे दिया जाएगा और आपको पूछा जाएगा कि बताओ भाई साहब इसमें कौन मेल है और कौन फीमेल है, ठीक है, पता कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तो बच्चों ये आपने सीख लिया है। अब आगे कुछ और टर्म है, एक टर्म है hermaphrodite, H E R M A dite, hermaphrodites. ये कुछ नहीं है जी, बाइसेक्सुअल एनिमल्स के लिए ये टर्म अपन यूज करते हैं। जितने भी बाइसेक्सुअल एनिमल है जिसमें एक ही इंडिविजुअल में मेल भी और फीमेल भी, they are called hermaphrodite. तो अपन यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाइसेक्सुअल एनिमल्स, ठीक है। अब इसके बाद एक और टर्म है मियोसाइट, ये भी पढ़ा चुका हूं इनडायरेक्टली। मियोसाइट क्या है मियोसाइट, सुनो, हमने आपको पिछले लेक्चर्स में पढ़ाया था, बहुत ही अच्छी टॉपिक थी वो, आ, अगर नहीं देखे हैं तो आप लोग देख लेंगे। आ, हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि डिप्लॉइड organism में स्पेशल सेल होती है जो मियोसिस करके गैमिट बनाती है, है ना, और गैमिट हमेशा हैप्लॉइड होती है, ये भी पढ़ा दिया था। तो वो डिप्लॉइड सेल जो है ना, जो गैमिट बनाएगी, उसी को हम नाम देते हैं मियोसाइट। एनसीईआरटी की बात करते हैं, page number thirteen, page number thirteen पर ये बात आपको है मियोसाइट। मैं यहाँ लिख देता हूँ स्पेशलाइज्ड, स्पेशलाइज्ड। अब ऐसा थोड़ी है कि हम लोग डिप्लॉइड है तो हमारी स्किन सेल से गैमिट बन रहा है, स्पर्म हमारी कान की सेल बना रही है, ऐसा थोड़ी है। स्पेशल सेल है जो टेस्टिस में मौजूद है, जिसको क्या बोलते हैं, स्पर्मेटोगोनिया बोलते हैं, वही मियोसाइट हुई, ठीक है। तो specialised cell present in, present in diploid organism, present in diploid organism, present in diploid organism for for gamete formation, for gamete formation. Okay, यानी ये स्पेशलाइज्ड सेल होती है डिप्लॉइड organism में जो गैमीट बनाती है, गैमीट फॉर्म करती है, और उसी स्पेशलाइज्ड सेल को नाम क्या देते हो? मियोसाइट नाम देते हो। ठीक है, अब सुनो ध्यान से, ये मियोसाइट जो है इसमें क्या होगा? डिप्लॉइड है तो it undergoes meiosis, इसमें क्या होगी? मियोसिस होगी। It undergoes meiosis for gamete formation. Clear? अब देखो बच्चों, हमने आपको पहले पढ़ा दिया है कि गैमीट्स जो हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, है ना। तो पेज नंबर 13 में क्या है, ऊपर में टॉप पर एक पैराग्राफ है टेबल 1.1, सभी लोग बुक पलट लो, टेबल 1.1, उसमें कुछ organism के नाम है, जैसे कि ह्यूमन बीइंग, उसमें मियोसाइट में क्रोमोजोम है 46, तो जो गैमीट बनेंगे उसमें कितने क्रोमोजोम होंगे? मियोसाइट में 46 है, मियोसाइट में क्या होगा? मियोसिस होगी, 46 से घट के हाफ हो जाएगी 23, यानी गैमीट्स में 23 होंगी। उसी तरह हाउस फ्लाई का क्रोमोजोम नंबर देखो 12 है, तो गैमीट में हाफ कर दोगे, 6 कर दोगे। रैट, ये क्यों हाफ कर रहे हैं? क्योंकि ये सब डिप्लॉइड है। डॉग में 78 है तो गैमीट में हाफ कर दो। उसी तरह से रैट में देखो मियोसाइट में नहीं कुछ दिया हुआ है, लेकिन क्रोमोजोम में 21 है, तो 21 का दुगुना होगा मियोसाइट में, तब ना मियोसाइट हाफ होके 21 बनाई तो 42 कर दो। समझे बात को? तो इसमें कुछ नाम है, इसमें आपको क्रोमोजोम नंबर रटना नहीं है। एक ओपिहोग्लोसम का है जो कि फर्न होती है, उसमें 1260 क्रोमोजोम नंबर है, याद कर लेना। बाकी कुछ काम का इसमें नहीं है। एक फ्रूट फ्लाई याद रखोगे जिसमें क्रोमोजोम नंबर 8 होती है। फ्रूट फ्लाई याद रखना, आगे काम आ जाएगा, आगे भी बता दूंगा। और एक ओपिहोग्लोसम याद रख लेना, फर्न। ठीक है बच्चों, चलिए लिख लीजिए इसको। तो इस तरीके से हमने गैमीट फॉर्मेशन की बात तो सीख ली है, अब हम सीखेंगे गैमीट ट्रांसफर। चलो लिख लो, लिख लो इसे, इसे अब इरेज करते हैं, स्टॉप कर लो और लिख लो अच्छे से, ठीक है, खुद से लिखिए। Next topic, gamete transfer. Gamete बन चुके हैं, मेल गैमीट बन गई, फीमेल गैमीट बन गई, मेल के पास मेल गैमीट, फीमेल के पास फीमेल गैमीट। अब फर्टिलाइजेशन होना है, दैट जो कि सबसे क्रूशियल इवेंट है, एनसीईआरटी लिखती है पेज नंबर 15 पे।
कि सबसे क्रूशियल इवेंट है फर्टिलाइजेशन। फिजिकली अब मेल गैमिट को फीमेल गैमिट से क्या होगा, जुड़ना होगा, मिलना होगा, फ्यूज करना होगा। तो हमने यहाँ लिखा है male and female gamete must be physically brought together for their fusion. तो अब मेल गैमिट फीमेल गैमिट के पास कैसे पहुंचेगा, या दोनों एक दूसरे की तरफ आएगा, क्या प्रोसीजर है? देखिए, in majority of organism, golden question रट जाओ, अधिकतर में मेजोरिटी ऑफ organism में मेल गैमिट बच्चों मोटाइल होती है, फीमेल गैमिट स्टेशनरी होती है, फीमेल गैमिट अपने जगह पर होती है। प्रैक्टिकल दुनिया है, फीमेल अपने ही जगह पर होती है, मेल ही बाइक से आगे पीछे करते रहता है। वही चीज़ है, मेल गैमिट मोटाइल है, मेल मोटाइल है, याद रखना है, मेल मोटाइल है, फीमेल अपने जगह पर है, स्टेशनरी अपने हॉस्टल में है, मेल ही बाइक से जाएगा। समझ में आ रहा है ना? तो male gamete motile, female gamete stationary होगी, मेल गैमिट मोटाइल होगी, चल सकती है, और फीमेल गैमिट स्टेशनरी है, रुकी हुई है। लेकिन कुछ फंजाई है और एल्गी है जिसमें मेल गैमिट भी मोटाइल है और फीमेल गैमिट भी मोटाइल है। समझ में आ रहा है बात? इसमें मेल भी चल सकता है, फीमेल भी, दोनों को बराबर चुलमत रखी है बेटा। इसमें मेल गैमिट भी चलती है और फीमेल गैमिट भी चलती है, है ना? लेकिन अधिकतर में male gamete motile, female gamete stationary. ठीक है, अब देखिए आगे क्या होता है। इसको लिख लीजिए आप लोग, कंप्लीट बोर्ड चाहिए नेक्स्ट टॉपिक के लिए, इसको लिख लीजिए, लिख लिए, स्टॉप कर लो। चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो हमने कहा कि मेल गैमेट मोटाइल है, फीमेल गैमेट स्टेशनरी है। अगर मेल गैमेट मोटाइल है तो उसको ओवम तक, फीमेल गैमेट तक पहुंचना होगा। सिंपल सा ह्यूमन में देखो, मेल के अंदर स्पर्म बन गया है, है ना। अब क्या हो गया, फर्टिलाइजेशन हो गई, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अरे नहीं रे, अभी कहाँ, मेल अपने पेनिस से, मेल सेक्स ऑर्गन की मदद से, पेनिस की मदद से फीमेल जेनाइटल ट्रैक में मेल गैमेट को along with some other fluid that is called semen introduce करता है, और फिर फीमेल जेनाइटल ट्रैक में जो मेल गैमीट है, स्पर्म है, वो अपने टेल के सहारे चलती है और चल करके एग तक पहुंचती है। तो सारे organism में तो कुछ ना कुछ व्यवस्था है, है ना। तो हमें सबसे पहले प्लांट का केस देखना है कि प्लांट में ये कैसे है, एनिमल में, ह्यूमन में कैसे हम रिप्रोडक्शन में जानेंगे, और अदर organism में जब अभी फर्टिलाइजेशन के टाइप्स पढ़ेंगे वहां पढ़ लेंगे। तो केस ऑफ प्लांट, प्लांट्स में कितने ग्रुप हैं, बहुत बेहतरीन टॉपिक है, दो क्वेश्चन फिक्स कर दूंगा अभी। सबसे पहले मैं लिखता हूं एल्गी।
ठीक है, कॉलम बना दिया। कॉलम के ऊपर में मैं यहाँ पे इसको तीन पार्ट में देखो ना डिवाइड कर दे रहा हूँ। ठीक है, एल्गी लिख दिया और <coughs> पूरी तरह से अभी रिकवरी हुई नहीं है, है ना, एल्गी, इसलिए खांसी हो रही है कभी-कभी। एल्गी सबसे ऊपर में मैं लिखता हूँ motility of, M O T A L I T Y, motility of gamete. मैंने यहाँ लिखा है मोटिलिटी ऑफ गैमीट। ओके, उसके बाद मैंने लिखा है यहाँ पे मीडियम ऑफ, या ऐसे लिखता हूँ गैमेट्स मूव थ्रू, और तीसरे में मैं लिखता हूँ फर्टिलाइजेशन। बहुत ज़बरदस्त ये टॉपिक अभी आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ठीक है, चलो अब लिखा हमने यहाँ पे एल्गी। एल्गी में क्या है, मेल गैमेट भी मोटाइल है, एमजी बोले तो मेल गैमेट भी चल सकता है, एफजी बोले तो फीमेल गैमेट भी चल सकती है, मोटाइल है। ओके, हालांकि बच्चों सभी एल्गी में ऐसा नहीं होता है, लेकिन हम जनरल केस पढ़ रहे हैं, है ना। हमने ऊगेमी पढ़ी थी, ऊगेमी का एग्जाम्पल याद करो, वॉलबॉक्स फकस, वो भी तो एल्गी है, लेकिन उसमें फीमेल गैमेट स्टैटिक रहती है, अपनी जगह पे रहती है। ठीक है, चलिए तो वो जनरलाइज्ड केस हम यहाँ पे लेके चलते हैं। Male gamete motile, female gamete motile. अब वो मोटाइल मेल गैमेट कहाँ से मूव करेगी? पानी के थ्रू, वाटर के थ्रू, यानी गैमेट मूव्स थ्रू वाटर। ठीक है, मीडियम जो है गैमेट का वो क्या है? वाटर है, पानी के थ्रू गैमेट मूव करेगी। ठीक है, और जो फर्टिलाइजेशन होगा, मेल और फीमेल गैमेट की जो फ्यूजन होगी वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, वो एक्सटर्नल होगी, वो होगी एक्सटर्नल। जो फर्टिलाइजेशन होती है, अब सवाल है मेल और फीमेल गैमेट मिले तो मिले तो कहाँ मिले? पानी के सतह पे मिले, बॉडी के बाहर मिले या बॉडी के अंदर मिले? ह्यूमन में स्पर्म फीमेल के अंदर जा करके, बॉडी के अंदर जाके फ्यूज करता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। लेकिन एल्गी में फर्टिलाइजेशन is external. ये बात आपकी एनसीईआरटी में दे रखी हुई है। ठीक है, चलिए पेज नंबर चौदह पे अभी हम लोग आएंगे। तो ये बात जनरली मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, जनरली वाटर के थ्रू गैमेट मूव करेगा और फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगा, एक्सटर्नल माना बाहर होगा। इसके बाद आ, आ जाओ ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा की अगर हम बात करें तो ब्रायोफाइटा में मेल गैमेट मोटाइल होती है, फीमेल गैमेट नॉन मोटाइल होती है। फीमेल गैमेट नहीं चल सकती, मेल गैमेट चलती है। पानी की मदद से मेल गैमेट फीमेल गैमेट तक पहुंचती है। तो gamete move with the help of water. Next, ex fertilization के बाद कुछ क्षण बाद <coughs> टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। टेरिडोफाइटा में भी मेल गैमेट मोटाइल है, चल सकती है, but female gamete is non motile. Female gamete कैसी है? नॉन मोटाइल है। और ये भी कैसे मूव करती है? वाटर के मदद से फीमेल तक पहुंचती है। जिम्नोस्पर्म में मेल गैमेट भी नॉन मोटाइल है, मेल गैमेट भी नहीं चल सकता और न फीमेल गैमेट चल सकती। दोनों, दोनों को एक साथ लिख देता हूं, जिम्नोस्पर्म में भी और एंजियोस्पर्म में भी ना तो मेल गैमेट चल सकती है, मेल गैमेट भी नॉन मोटाइल है, और ना तो फीमेल गैमेट चल सकती है, फीमेल गैमेट भी नॉन मोटाइल है। ओके, लेकिन अब एक मुद्दा है जी, दोनों नॉन मोटाइल है, दोनों नहीं चल सकती है, तो वाटर की मदद से कैसे चलेगी? अगर गैमेट्स मोटाइल होगा तभी ना पानी की मदद से वो चलेगा, लेकिन ये तो नॉन मोटाइल है, तो इसको ले जाता है gametes are carried by, carried कौन करता है गैमेट को? Gametes are carried by pollen grain. नाम सुने होंगे, ये पॉलन ग्रेन गैमेट को कैरी करके ले जाती है। और ये सब में बच्चों ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में फर्टिलाइजेशन होता है इंटरनल। लोगों को क्या लगता है मालूम है एग्जाम में बच्चों को कि अरे पानी की मदद से जा रहा है तो पानी के सतह पे न होगा फर्टिलाइजेशन, ऐसे सोचते हैं सब, दिमाग ही नहीं लगाते हैं।
समझ में आ रहा है? पानी ब्रायोफाइटा में मेल गैमीट पानी की मदद से चलता है, लेकिन फीमेल सेक्स ऑर्गन के अंदर इंटर करके फ्यूज करता है। ऐसे याद रखो, फर्टिलाइजेशन सब में इंटरनल, मात्र एल्गी में एक्सटर्नल। क्लियर है? कोई दिक्कत? उतारो इसको। अगर आपको मैं एनसीईआरटी से कोरिलेट करूं तो पेज नंबर 13 की बात ये हमने आपको पढ़ाई है। Page number 13 last paragraph, last paragraph लिखा हुआ है यहाँ पर देखो, in several simple plant like algae, bryophyta and pteridophyta, algae, bryophyta and pteridophyta ये सिंपल प्लांट हैं। क्या लिखा है? Water is the medium, water is the medium through which gamete transfer takes place. Okay, इसके बाद क्या लिखा है? A large number of male gamete, आगे हम लोग बात करेंगे इस बात को, आगे बात करेंगे, ठीक है। तो जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म में क्या है? Male gamete non motile, female gamete भी नॉन मोटाइल, पॉलन ग्रेन इसको कैरी करेगा और ये सब में फर्टिलाइजेशन इंटरनल। लिखिए, चलो लिख लो, बहुत अच्छा दिख रहा होगा, उतारिए जल्दी उतारिए। अब बच्चों आ, कुछ स्पेशल पॉइंट्स हम लोग देखते हैं, सम पॉइंट्स। ओके, चलिए वो तो रही है रिकॉर्डिंग, यस ऑन है, ठीक। कभी-कभी मैं ओके ओके करना छोड़ देता हूँ और पढ़ा देता हूँ 20 मिनट, फिर पता चलता है कि आयला रिकॉर्डिंग नहीं हुआ, फिर पढ़ाओ, बड़ी समस्या है नहीं। चलो अब देखो ये हमने समझ लिया गैमीट ट्रांसफ़र होगी पानी की मदद से होगी, है ना। प्लांट्स में कौन-कौन से प्लांट में पूरा हमने समझ लिया कि पानी चाहिए, किसमें पानी नहीं चाहिए। जब पानी चाहिए गैमीट के ट्रांसफ़र होने के लिए, जब पानी चाहिए तो गैमीट जब पानी से मूव करेगी तो गैमीट का लॉस भी तो होगा, बर्बादी भी तो होगी, नहीं होगी बिल्कुल। पानी कभी इधर बहेगी, कभी धार पलट गई, धारा उधर चले गई, है ना, हवा का रुख बदला, पानी इधर उधर हो गई, किसी ने पत्थर मार दिया, ठीक है, पानी में, तो गैमेट की बर्बादी तो होगी। तो इसीलिए जहाँ पे गैमेट मोटाइल है और वाटर की मदद से मूव करती है ना बच्चों, वहाँ पे चूँकि गैमेट्स वेस्ट होता है, इसीलिए उसको कंपनसेट करने के लिए नंबर ऑफ गैमेट्स ज़्यादा से ज़्यादा बनाए जाते हैं कि कितनी भी बर्बाद हो कुछ तो है फीमेल तक पहुँच जाए, समझे। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, page number 13 last paragraph. When gamete transfer takes place through water, when gamete transfer takes place through water, then large number of, number of gametes, large number of gametes fail, fail to reach female gamete. यहाँ मैं मेल कर देता हूँ क्योंकि जनरली मेल गैमेट ही मोटाइल है, फीमेल गैमेट तक नहीं पहुँच पाते हैं। To compensate it, to compensate it, इसको कंपनसेट करने के लिए number of, number of gametes, number of male gametes produced, produced, NCERT की ही लाइन लिखूंगा, बकवास नहीं लिखूंगा, is several thousand times, several thousand time the number of, the number of female gamete, the number of female gamete. कहता है कि जब गैमेट ट्रांसफर पानी के थ्रू होता है तो ज़्यादातर लार्ज नंबर जो है, किसका लार्ज नंबर, मेल गैमेट का, किसका, मेल गैमेट का, क्योंकि जनरली मेल गैमेट ही चलती है ना, मेल ही दिन भर बताया बाइक से इधर से उधर, इस हॉस्टल से उस हॉस्टल करते हो। Fail to reach female gamete तक ये नहीं पहुंच पाता। तो इसी को कंपनसेट करने के लिए अगर फीमेल गैमेट एक्स है तो multiple time of X male gamete बना दिया जाता है। उस organism में मेल गैमेट, गैमेट की संख्या फीमेल गैमेट से बहुत ज़्यादा होती है कि कितनों बर्बाद हो एक आध पहुंच जाए और काम हो जाए। तो ये एक बात हो गई, ठीक है। अब देखो दूसरी बात क्या है, दूसरी बात देखते हैं, इसको लिखो, बोर्ड खाली करेंगे, लिखो इसको।
चलिए बच्चों, अब एनसीईआरटी लिखती है सीडेड प्लांट की कहानी। Seeded plant, page number 14, page number 14 लिखती है कि सीडेड प्लांट में पानी की जरूरत नहीं होती। हम लोग देख चुके हैं सीडेड प्लांट का क्या मतलब हुआ जी। सीडेड प्लांट का मतलब हुआ जिम्नोस्पर्म, समझे, और एंजियोस्पर्म। ठीक है, नॉलेज के लिए बता दें, जिम्नोस्पर्म में सीड बीज बनती है, एंजियोस्पर्म में भी सीड होती है, लेकिन एंजियोस्पर्म में सीड के अलावा फ्रूट भी पाया जाता है, है ना, यानी सीड है और सीड के चारों तरफ कवरिंग क्या है, फल है। लेकिन जिम्नोस्पर्म प्लांट में सीड जो है, है तो है ही, लेकिन अगर हम बात करते हैं फ्रूट की तो यहाँ पे फ्रूट नहीं पाया जाता, इसीलिए इसको नेकेड सीड प्लांट भी हम लोग कहते हैं। सी नहीं होगी शायद, नेकेड सीड प्लांट। ठीक है, चलिए, तो ये रहा जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म सीडेड प्लांट। इस दोनों प्लांट में हम लोग पढ़ चुके हैं क्या होता है, मेल गैमीट को कौन कैरी करता है, male gametes are carried by pollen grain. Male gamete को कौन कैरी करता है, पॉलन ग्रेन कैरी करता है। अब ये पॉलन ग्रेन कहाँ रहता है जी, देखते हैं, छोटा छोटा भी थोड़ा थोड़ा देखना है, फिर सेकेंड चैप्टर में डिटेल पढ़ेंगे, मजा आएगा। पॉलन ग्रेन, अब मेल गैमीट जो है मोटाइल है या नॉन मोटाइल है, नॉन मोटाइल है, इसको पॉलन ग्रेन कैरी करेगा। अब होता क्या है, देखो ये है स्टेमन, ये मैं एंजियोस्पर्म की बात कर रहा हूँ, एंजियोस्पर्म की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, जिम्नोस्पर्म की नहीं। जब प्लांट किंगडम में जिम्नोस्पर्म पढ़ाऊंगा तो थोड़ा बहुत वहाँ डिटेल जानना है, अभी हमें रिप्रोडक्शन इन organism पढ़ना है पहले। तो सीडेड प्लांट में जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म आ गए, जिसमें एंजियोस्पर्म में सीड भी बनेगी, फल भी बनेगी, और जिम्नोस्पर्म में सीड तो बनेगी लेकिन फल नहीं बनेगी, ठीक है। और इस दोनों में मेल गैमेट को कैरी कौन करेगा, पॉलन ग्रेन कैरी करेगा। अब हम थोड़ा सा एंजियोस्पर्म का केस समझते हैं, फिर इसके तुरंत बाद जिम्नोस्पर्म समझ में आ जाएगा थोड़ा सा। चलो, अब देखो बच्चों ध्यान से, ये है एंजियोस्पर्म प्लांट का स्टेमन। ये क्या है? स्टेमन। क्लियर दिख रहा है? स्टेमन है। अब कहानी को जरा सा समझने की कोशिश करना। ये जो स्टेमन है इसमें दो हिस्से हैं, ये देख रहे हो, इसको बोलते हैं एंथर, क्लियर, और इसको बोलते हैं फिलामेंट, ठीक है, क्लियर। सुनो, ये पूरा स्टेमन हो गया और स्टेमन के दो टुकड़े हो गए, एंथर और फिलामेंट हो गए, ठीक है। अब आगे चलो, ध्यान से देखो, ये जो एंथर है इसी एंथर के अंदर बनेगा पॉलन ग्रेन। क्या बनेगा इसी एंथर के अंदर? पॉलन ग्रेन बनेगा। और यही पॉलन ग्रेन के अंदर में क्या होगा? It contain, इसी के अंदर में क्या पाया जाएगा? मेल गैमिट पाया जाएगा। यानी क्या पॉलन ग्रेन मेल गैमिट है? नहीं जी, पॉलन ग्रेन मेल गैमिट नहीं है। पॉलन ग्रेन के अंदर में मेल गैमिट बनती है, समझे? तो यहाँ पर मैं स्टार लगा के लिख देता हूँ, पॉलन ग्रेन जो है, ध्यान से देखेंगे, pollen grain is not male gamete. Pollen grain male gamete नहीं है, क्या है? It is male gametophyte. ये क्या है? मेल गैमिटोफाइट है। It is male gametophyte, it carries male gamete, it carries या it act as carrier of male gamete. ये मेल गैमेट को क्या करता है? कैरी करता है। जबरदस्त क्वेश्चन है नीट का। अगर नीट निकालना है ना बच्चों तो आसान क्वेश्चन पे अपनी पकड़ बनाओ, नॉर्मल एवरेज बातों पर। टफ चीज़ें तो ऐसे ही आप बना दोगे, वो मैं इतना स्टार स्टार कह देता हूँ कि ऐसे ही आप बना दोगे, ठीक है, समझ गए। अब आगे देखो, देखिए तो ये स्टेमन थी, उसके दो हिस्से एंथर और फिलामेंट, और एंथर के अंदर पॉलन ग्रेन बना, पॉलन ग्रेन के अंदर मेल गैमिट है। अब यही पॉलन ग्रेन यहाँ से कहाँ पर जाएगा? फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट तक जाएगा। ये देखो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, इसका नाम क्या है बच्चा? कार्पेल। इसका नाम क्या है? कार्पेल नाम है।
ये देखो, इसका नाम है, हाँ, कार्पेल। अब आगे देखो, ये कार्पेल हो गया। अब ये जो कार्पेल है इसको थोड़ा सा समझना होगा आपको, ठीक है। कैसे समझना होगा देख लीजिए। इस कार्पेल में तीन हिस्से हम लोग आगे पढ़ेंगे। इसको बोलते हैं स्टिग्मा, इसको बोलते हैं स्टाइल और इसको बोलते हैं ओवरी, ठीक है, समझते चलो। और इसी ओवरी के अंदर इस तरीके का एक स्ट्रक्चर है, देख लीजिए, इसको बोलते हैं ओव्यूल। इसकी संख्या एक भी हो सकती है, एक से ज़्यादा भी हो सकती है, सब सेकंड चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका ओव्यूल, ठीक है। अब सवाल है कि ये जो ओव्यूल है आपका, एकदम ध्यान से समझेंगे, इसीलिए मैं पास ला दिया हूँ कैमरा व्यू को। ये जो ओव्यूल है, इसी ओव्यूल के अंदर में it contain, इसी के अंदर में एम्ब्रियो सैक बनती है। क्या बनती है? एम्ब्रियो सैक। और उसी एम्ब्रियो सैक के अंदर में क्या रहता है? एग रहता है। इसी एम्ब्रियो सैक के अंदर में क्या रहता है? एग रहता है। और वही एग जो है आपकी क्या है? वही एग है आपकी फीमेल गैमेट। यही एग क्या हो गई? फीमेल गैमेट हो गई। समझ में आ गई बातें? तो एंजियोस्पर्म प्लांट जो, जो जिसको कि हम लोग प्यार से फ्लावरिंग प्लांट कहते हैं, उसकी बात हमने समझ ली, ठीक है। देखो तो ये सब हमने देख लिया कि एंजियोस्पर्म बोले तो फ्लावरिंग प्लांट। फ्लावरिंग प्लांट में मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट स्टेमन होता है मेल, और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कार्पेल होती है। मेल के अंदर एंथर बना, एंथर के अंदर पॉलन ग्रेन बना, पॉलन ग्रेन के अंदर मेल गैमीट है। अब यही पॉलन ग्रेन यहाँ से ट्रांसफर होगा और आएगा फीमेल के स्टिग्मा तक, पॉलन ग्रेन आएगा, ठीक है। ये देखो पॉलन ग्रेन आया, आ गया। इसी जो ट्रांसफर की प्रोसेस है, इसी ट्रांसफर के प्रोसेस को नाम देते हैं पॉलिनेशन। क्या नाम देते हैं? पॉलिनेशन। ये आया। अब यहाँ आने के बाद इस पॉलन ग्रेन में से एक ट्यूब निकलेगी, ओके, जिस ट्यूब को बोलेंगे पॉलन ट्यूब। और इसी पॉलन ट्यूब में इसके अंदर वाला मेल गैमीट आ जाएगा और वो बढ़ते जाएगी पॉलन ट्यूब, बढ़ते जाएगी पॉलन ट्यूब, और वो सीधा ओव्यूल के अंदर चला जाएगा और एम्ब्रियो सैक के थ्रू एक के पास पहुंच के फ्यूज कर देगा। तो ये सारी प्रक्रिया सेकेंड चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ थोड़ा थोड़ा सा एक झलक हमने देखा। क्या देखा? सीडेड प्लांट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, ठीक, जिसमें कि जिम्नोस्पर्म में सीड भी होती है लेकिन फल नहीं होता। अब देखो होता क्या है ना, जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो ये जो ओव्यूल है ये सीड बन जाती है, और ये जो ओवरी है सेकेंड चैप्टर में पढ़ेंगे ये फ्रूट बन जाता है। समझ में आ गई चीज़ें? ये ओव्यूल क्या बन जाती है? सीड, और उसी सीड के अंदर फर्टिलाइजेशन होगा एग का, यानी ये ओव्यूल के अंदर एग है, एग फर्टिलाइज होके जायगोट बनेगा, जायगोट डेवलप करेगा एम्ब्रियो में, पढ़ेंगे अभी भ्रूण में। और ये पूरा पार्ट को हम ओव्यूल नहीं बोल के क्या बोलेंगे? सीड बोलेंगे। और ये जो पूरा ओवरी है इसको ओवरी नहीं बोल के फर्टिलाइजेशन के बाद फल बोलेंगे। लेकिन ये जो जिम्नोस्पर्म है इसमें ओवरी होती ही नहीं है, इसीलिए यहाँ पे फ्रूट नहीं बनता है। समझ गए? तो यही कहानी है। इसको थोड़ा सा लिख उतार लीजिए और फिर कुछ पॉइंट्स है वो मैं लिखा दूंगा। उतारो इसको, लिख लो, लिख लिए। अब कुछ पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखते हैं, इसको इरेज करते हैं। स्टॉप करके आराम से लिख लीजिए, वैसे आज नोट्स भी दूंगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो अभी आपको हमने पढ़ाए हैं उसी को लिखा है। In seed plant, seed plant बोले तो जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। गैमीट्स को कैरी कौन करता है? Pollen grain. Clear? Pollen grain क्या है? मेल गैमीटोफाइट है। चार नंबर का क्वेश्चन नीट के लिए फिक्स हो गया। कहाँ बनता है भाई साहब? इनसाइड एंथर, एंथर के अंदर। एंथर कहाँ है? तो ये जो आपकी स्टेमन होती है ना, ये है ना आपकी स्टेमन, उसी स्टेमन में एक हिस्सा होता है एंथर। ये दोनों लोब क्या है? एंथर है। सेकेंड चैप्टर में पढ़ेंगे। मेल गैमेट इसी पॉलन ग्रेन के अंदर में बनती है। ये मेल गैमेट नहीं है लेकिन ये मेल गैमेट को कैरी करता है। क्लियर? एम्ब्रियो सैक, इसको फीमेल गैमेटोफाइट बोलते हैं। चार नंबर का fix question NEET, female gametophyte.
इसके अंदर फीमेल गैमिट या एग बनती है, क्लियर। और ये बनता कहाँ है एम्ब्रियो सैक? तो एम्ब्रियो सैक मौजूद है ओव्यूल के अंदर और ओव्यूल मौजूद है ओवरी के अंदर। यानी फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कार्पेल या पिस्टिल, उसके तीन हिस्से स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ओवरी के अंदर ओव्यूल, ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक, एम्ब्रियो सैक के अंदर फीमेल गैमिट। पढ़ेंगे सेकेंड चैप्टर में और अच्छे से डिटेल। अब है अगर बाइसेक्सुअल प्लांट है, अगर ऐसी प्लांट है जिसकी फ्लावर बाइसेक्सुअल है, तो एक ही फ्लावर में एंथर स्टिग्मा दोनों हैं, दोनों पास पास होते हैं, तो बड़ी आसानी से एक से दूसरे में, में पॉलन ग्रेन निकलता है और तुरंत स्टिग्मा पे आसानी से चला जाता है, चूंकि दोनों क्लोज है। लेकिन अगर मोनोइसियस कंडीशन की बात करें, अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर है, तब जो है पॉलन ग्रेन को ट्रांसफर होना पड़ता है, जिस प्रोसेस को पॉलिनेशन बोलते हैं। नेक्स्ट बोर्ड पे हम आपको बताते हैं, उतारिए। लिख लो इसको, लिख लो, इरेज करने जा रहा हूँ, ओके, स्टॉप करके लिख लीजिए। तो बच्चों हमने देखा कि अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर है तब तो बहुत मामला आसान है। देखो ना, ये अच्छे से समझो, फूल है, एंथर और ये स्टिग्मा दोनों पास पास है। फ्लावर क्या है, बाइसेक्सुअल है, दोनों पास पास है, पॉलन ग्रेन आराम से इस पे चला जाएगा। क्लियर है? लेकिन अब दो बातें हैं। अब बात है कि मोनोइसियस कंडीशन, मोनोइसियस कंडीशन की हम बात करते हैं और डायोइसियस कंडीशन की हम बात करते हैं। मोनोइसियस कंडीशन हो या डायोइसियस, ऐसा मोनोइसियस कंडीशन जिसमें फूल कैसा है, यूनिसेक्सुअल है, हैविंग यूनिसेक्सुअल फ्लावर। बहुत ही बेहतरीन है ये स्टेटमेंट को समझना। ये एक प्लांट है, इसमें देखो यहाँ पे देखो फूल है, लेकिन यहाँ ये मेल है और यहाँ ये फीमेल है, यानी ये स्टेमन है ये मेल है और ये कार्पेल है, ये फीमेल है। मोनोइसियस कंडीशन है ना, ये ये मोनोइसियस कंडीशन है, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। चलिए अब यहाँ से एक फूल का एंथर दूसरे फूल के स्टिग्मा तक आएगा, है ना। ये कार्पेल है, कार्पेल में ये वाला पार्ट क्या कहलाता है, स्टिग्मा, बताए हैं अभी अभी। तो इस प्रक्रिया को नाम देंगे पॉलिनेशन। क्या नाम दोगे? पॉलिनेशन। ठीक, अब डायोइसियस कंडीशन देखो, ये तो और भयावह है। इसमें क्या है, इसमें क्या है, ये प्लांट है, इसमें फ्लावर है, इसके पास मेल है। ये दूसरी प्लांट है, इसमें फ्लावर है, इसके पास फीमेल है। डायोइसियस कंडीशन है, ये मोनोइसियस कंडीशन थी। अब यहाँ भी सेम वही कहानी है, यहाँ भी यहाँ से पॉलन ग्रेन निकल के यहाँ तक जाएँगे। This process is also called pollination. कहने का मतलब है आपकी एनसीईआरटी जो है वो स्पष्ट रूप से क्लियर करती है कि अगर फ्लावर बाइसेक्सुअल है, I am, uh, talking about page number 14, अगर बाइसेक्सुअल फ्लावर हैं जैसे कि पी में, तो पॉलन ग्रेन का ट्रांसफर बड़ा आसान है क्योंकि ये दोनों पास-पास है, आराम से स्टिग्मा पे चला गया, फिर यहाँ से पॉलन ट्यूब बना, वो पॉलन ग्रेन के अंदर के मेल गैमेट को लेके ओव्यूल तक पहुंच गया, है ना। लेकिन अगर कंडीशन मोनोइसियस या डायोइसियस हो, अगर मोनोइसियस में कैसी मोनोइसियस, यूनिसेक्सुअल फ्लावर वाली कंडीशन हो, तब जाके मामला अलग है। तब जो ये ट्रांसफर है इसको पॉलन, पॉलिनेशन, पॉलिनेशन कहते हैं। ठीक है, तो देखो एनसीईआरटी की ही बात है, उसी को हम लिखते हैं। In monoecious plant, in monoecious plant having unisexual, having unisexual male and female flowers, clear, and dioecious plant, dioecious plant. Okay, क्या लिख रहा है NCERT? Transfer of, transfer of pollen grain, pollen grain का ट्रांसफर होगा, कहां से होगा? फ्रॉम एंथर, फ्रॉम एंथर कहां तक होगा? To the stigma, to the stigma is a specialized event. यह क्या है? एक स्पेशलाइज्ड घटना है, विच इज कॉल्ड, जिसको कि क्या कहते हैं हम लोग, पॉलिनेशन के नाम से जानते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये हुई आपकी गैमेट ट्रांसफर की पूरी की पूरी कहानी। क्लियर है? अब एनिमल की जो बात है, एनिमल में मेल गैमेट फीमेल गैमेट तक कैसे जाएगा? सेक्स ऑर्गन की मदद से। लोअर एनिमल्स में वाटर के सरफेस पर, इसको भी हम लोग फर्टिलाइजेशन के दौरान जिक्र कर लेंगे। क्लियर है? तो थैंक यू वेरी मच। इसका सेकेंड पार्ट फिफ्थ लेक्चर का 15 से 20 मिनट का बचा, वो भी आपको मिल जाएगा इमीडिएटली, जल्दी मिल जाएगा। थैंक यू वेरी मच, अच्छे से पढ़े। और कल यानी नेक्स्ट क्लास में मैं इसकी आपको, आ, ये भी प्रोवाइड कर दूंगा, क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड कर दूंगा। अच्छे से पढ़े, कोई भी दिक्कत हो टेलीग्राम पे पूछे। अब मैं रिकवर हो चुका हूँ, तो अब ऐसे ही बेहतरीन लेक्चर्स आपको मिलती रहेंगी। Thank you very much.